Admonished का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Admonished जो है वो एडमोनिश का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि एडमोनिश एक वर्ब है जिसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Admonished. और एडमोनिश का मतलब होता है किसी को चेताना, डांटना, चेतावनी देना, समझाना, सावधान करना, गंभीरता से सलाह देना या कान खोलना। कान खोलना एक मुहावरा है। कान खोलने का मतलब होता है कि किसी को तथ्यों से वाकिफ कर देना या कोई चेतावनी दे देना। यानी कि admonished is the past tense of the verb admonish. To admonish means to warn or reprimand someone firmly, advising them against certain actions or behaviors. It involves expressing disapproval or giving a cautionary advice in a serious or authoritative manner. यानी कि एडमोनिश का मतलब होता है कि किसी को गंभीरता से कोई सलाह देना या किसी चीज़ के लिए बिल्कुल सख्ती के साथ, अधिकार के साथ मना कर देना या चेतावनी देना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि शिक्षक ने छात्रों को परीक्षा के दौरान बात करने के लिए सावधान किया या चेतावनी दी, तो आप कह सकते हैं the teacher admonished the students for talking during the exam. The teacher admonished the students for talking during the exam. या अगर आप ये कहना चाहें कि लगातार समय सीमा चूकने के कारण उसके पर्यवेक्षक ने उसे चेतावनी दी थी, तो आप कहेंगे she was admonished by her supervisor for constantly missing deadlines. She was admonished by her supervisor for constantly missing deadlines.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।